Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह 8 बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं। तो आज जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं tissues के अंदर एक लास्ट पार्ट जो एनिमल tissues का फोर्थ पार्ट है, जिसको कहा जाता है nervous tissue. हम ऑलरेडी एपिथेलियल टिश्यू, उपकला उत्तक के बारे में पढ़ चुके हैं। उसके बाद हमने जो है कनेक्टिव tissues को पढ़ा था, संयोजी उत्तक। फिर हमने मस्कुलर tissues को पढ़ा था, जो आपका पेशीय उत्तक होते हैं। और इसी में एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है जिसको क्या कहा जाता है, जिसको कहा जाता है आपका nervous tissue. तो हम तंत्रिका उत्तक के बारे में अच्छे से कवर करेंगे। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है nervous tissues के बारे में। तो nervous tissues जिनको क्या कहा जाता है, तंत्रिका उत्तक। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं कि भाई तंत्रिका उत्तक क्या करते हैं, तंत्रिका उत्तक कहाँ होते हैं, कौन से ये जो है हमारी बॉडी में कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन का काम करते हैं, रिफ्लेक्सेस जो है इन्हीं से जुड़े हुए हैं। तो समझते हैं वो रिफ्लेक्सेस क्या होते हैं। तो देखा जाए तो एनिमल tissues के अंदर ये चार तरह के होते थे। एपिथेलियल, जिन्होंने प्रोटेक्शन दिया, कवर दिया, सीक्रेशन जो करते थे उनमें मदद करते थे। फिर यहाँ पर ये संयोजी की बात करी, ये संयोजी उत्तक थे। और फिर था आपका पेशीय उत्तक, मस्कुलर tissues, जो हमारी बॉडी के मूवमेंट और लोकोमोशन में मदद करते हैं। इसके अलावा जो ये चौथा टाइप का है जिसको कहा जाता है तंत्रिका उत्तक, nervous tissue, ये हमारी बॉडी में कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन का काम करता है। हमारे शरीर के अंदर जो भी तरह के रिफ्लेक्सेस हो रहे हैं, स्टिमुली हो रही है, हम किस तरह से प्रतिक्रिया करते हैं, तो हमारी प्रतिक्रियाओं में तंत्रिका उत्तक का बहुत बड़ा काम होता है। तो उसी को आज समझने की कोशिश करेंगे। तो बेसिकली अगर हम देखें तो भाई ये जो है nervous tissues या न्यूरल tissues, इस पर हमारी बात होनी है। ऑलरेडी इतनी सारी चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं कि भाई कौन कौन से प्रकार होते हैं। तो एपिथेलियल को मैंने डिटेल में बता दिया, मस्कुलर को बता दिया, कनेक्टिव को बता दिया। अब बचा हुआ नर्वस है या न्यूरल है, बहुत ही सिंपल सा ही हमारे ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, इन सारी जगहों से जुड़ा होता है। तो इसको थोड़ा सा देखते हैं। तो देखा जाए तो इसमें जो है आपका nervous tissue के अंदर जिनको क्या कहा जाता है आपका तंत्रिकीय उत्तक, मतलब हमारे nervous system से जुड़ा हुआ है। और nervous system से जुड़े होने के कारण इसमें आपको कुछ चीजें दिख रही हैं जिनको कहा जाता है कोशिकाएं या साइटॉन। इसमें एक चीज होती है जिसको साइटॉन कहा जाता है, जिसको हिंदी में क्या कहा जाता है, कोशिकाएं। इसके बारे में देखेंगे। इसके अलावा डेंड्राइट्स, ये डेंड्राइट्स भी होते हैं जिनको दुमावर्त डेंड्रास भी कहा जाता है। और एक होता है एक्सॉन।
तो हमारी जो नर्व्स हैं उनमें ये तीनों चीज मिलेंगी आपको, साइटॉन, डेंड्राइट्स और एक्सॉन। इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली आपका जो nervous tissue होता है ये आपके कहीं से भी सिग्नल ले सकता है। मतलब आपको कोई कोल्ड चीज आपने टच करी, आपने कुछ खाया, आपको जो टेस्ट हुआ, ये सारे सिग्नल्स ब्रेन तक पहुंचते हैं। आप जैसे आपने कुछ कड़वा खाया तो कड़वा खाने पर आप एकदम से जो रिएक्ट करते हैं कि आपके ब्रेन को फील होता है कि इस तरह का टेस्ट है, तो वो कैसे होता है? वो नर्व्स के थ्रू ही तो होता है। वो nervous system तक वो चीज़ जाती है और उस तरीके से ब्रेन उसके अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड करता है, मतलब एक प्रतिक्रिया देता है। उस रिस्पॉन्स को या प्रतिक्रिया को आप स्टिमुली कहते हैं। तो उसी को समझते हैं। तो इसमें देखा जाए तो आपका ये कुछ पार्ट्स होते हैं। ये हमारी बॉडी में ऐसे न्यूरॉन के बहुत सारे जाल हैं, मतलब हमारे शरीर में न्यूरॉन फैला हुआ है और ये न्यूरॉन किसका भाग है? तंत्रिका सिस्टम का। मतलब हमारा जो सेंट्रल nervous system है जिससे हमारे ब्रेन तक सिग्नल जाते हैं और फिर हम कोई भी तरह की प्रतिक्रिया करते हैं। अगर हमें कोई चीज़ गर्म पकड़ी हुई है तो हम झट से उसको छोड़ देते हैं। क्यों छोड़ते हैं? क्योंकि हमारा ब्रेन हमको बताता है कि भाई हमने ऐसी चीज़ करी है जिससे हमारे शरीर को नुकसान होगा, हमें गर्मी लगेगी, हमें चोट लग रही है। तो ये सारी चीज़ें हमारे बॉडी तक जाती हैं। तो देखा जाए तो क्या होता है कि इसके अंदर कुछ पार्ट्स होते हैं। जैसे एक पार्ट होता है जिसको एक्सॉन कहा जाता है, इसके अंदर एक्सॉन होता है, इसके अंदर डेंड्राइट्स होते हैं, इसके अलावा इसके अंदर भी न्यूक्लियस, सेल बॉडी, क्योंकि देखा जाए तो ये भी तो क्या है, एक टिश्यू ही है। और टिश्यू आप अभी पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि भाई ऊतक बनते किससे हैं, तो कोशिकाओं से ही बनते हैं, सेल से ही बनते हैं। तो सेल जब कंबाइन होते हैं और कंबाइन होकर एक तरह का काम करने लगते हैं तो उनको आप क्या कह देते हैं, उनको ही आप tissues कहते हैं। तो ये तो तंत्रिका ऊतक है। अब इस ऊतक के अंदर अलग अलग चीजें होती हैं जिनमें आपका साइटॉन, एक्सॉन और आपका डेंड्राइट्स, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो एक को कोशिकाएं कहा जाता है, जैसा हमने यहाँ पे बात करी साइटॉन में। इसके अलावा डेंड्रास या फिर डेंड्राइट्स ही कहते हैं और एक्सॉन। अब इनके इंडिविजुअल काम क्या होते हैं उस पर थोड़ी सी नजर डाल देते हैं। तो देखा जाए तो हमारा जो न्यूरल tissues होते हैं या nervous tissues होते हैं, मतलब आपका जो तंत्रिका ऊतक है, इसकी अगर हम बात करें तो तंत्रिका ऊतक मिलकर किससे बना हुआ है, तो तंत्रिका ऊतक आपका न्यूरॉन से मिलकर बना हुआ है। तो जो न्यूरॉन है इसकी छोटी इकाई है और इन न्यूरॉन से, नर्व सेल से, इन नर्व, ये मतलब आपका जो तंत्रिका कोशिकाएं हैं इनसे ही आपका तंत्रिका ऊतक बना हुआ है। और इसमें जो न्यूरॉन होता है, एक एक न्यूरॉन जो है वो आपका किसका मिलकर बना है, उसमें साइटॉन भी है, उसमें डेंड्राइट्स भी है, उसके अंदर एक्सॉन भी है और एक्सॉन के टर्मिनल भी है। तो ये क्या करते हैं, तो इसको ध्यान से देख लीजिए, यहाँ से बात समझनी है। तो देखा जाए तो साइटॉन क्या है, साइटॉन आपने यहाँ पर बात करें तो ये बेसिकली ये पूरा का पूरा एक नर्व है जैसे ये पूरा का पूरा हमारे शरीर में जाल फैला हुआ है, तो इसमें एक चीज होती है जिसको आप क्या कह रहे हैं, साइटॉन कह रहे हैं। तो साइटॉन क्या होता है, सेल की बॉडी होती है या सेंट्रल न्यूक्लियस होता है। कि मतलब आपका जो ये नर्व्स हैं, इस नर्व्स के अंदर जो आपका न्यूक्लियस है, इसकी जो बॉडी है, उसको आप क्या कहेंगे, साइटॉन कहेंगे। देखिए देखा जाए तो भाई क्या है, हम बोल रहे हैं हमारे अंदर बॉडी में एक उत्तक है, एक टिश्यू है जिसको हम nervous tissue कह रहे हैं। ये nervous tissue हमारे पूरे शरीर में फैले हुए हैं और ये जो है एक एक मीटर लंबे बड़े होते हैं। तो हमारी को किसी ने टच किया, हमें कहीं कोई चोट लगी, तो हमारे किसी भी बॉडी पार्ट पर कोई भी रिएक्शन हुआ तो वो चीज़ हमारी स्पाइनल कॉर्ड से ब्रेन पे जाएगी और ब्रेन रिस्पॉन्ड करेगा कि हमें क्या करना चाहिए, किसी चीज़ को पकड़ना चाहिए, किसी चीज़ को छोड़ना चाहिए। अगर हम स्लिप हो रहे हैं तो हम किसी चीज़ को पकड़ने की कोशिश करते हैं, हम गिर रहे होते हैं तो हमारे हाथ सब अपने आप आगे आ जाते हैं। ये सारी चीज़ें कहाँ से होती हैं, ये हम रिस्पॉन्स ब्रेन से कर पाते हैं। तो इसमें जो है आपका न्यूरॉन काम करता है और हर न्यूरॉन में एक साइटॉन है, एक डेंड्राइट्स है, एक एक्सॉन है, ये तीनों ही चीज़ उसी के अंदर होते हैं। तो साइटॉन जो है, इस साइटॉन का काम क्या है, तो ये क्या है, किसी भी कोशिका का एक परत है जो उसके अंदर पाई जाती है, जो सेंट्रल न्यूक्लियस हो सकता है, उसका एक केंद्रक होता है। इसके अलावा डेंड्राइट्स क्या होते हैं, तो डेंड्राइट शॉर्ट ब्रांच प्रोसेस होते हैं। शॉर्ट ब्रांच प्रोसेस का मतलब क्या है, ये आपके डेंड्राइट्स अगर आप देखेंगे तो ये इससे ये एक सेल है, ये सेल बॉडी है, तो सेल बॉडी को तो आपने क्या कह दिया, साइटॉन कह दिया। लेकिन इस सेल बॉडी से जो ये इस तरीके से धागेनुमा जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, इसी को क्या कहा जाता है, डेंड्राइट्स कहा जाता है, जो सेल तक पूरी चीजों को कनेक्ट करने के करते हैं। तो ये एक शॉर्ट ब्रांच होती है जो प्रोसेस का काम करती है कि जो भी सिग्नल लिया उसको पहुंचाने का। इसके अलावा एक्सॉन क्या होती है, एक सिंगल लॉन्ग प्रोसेस होता है। एक्सॉन क्या है, एक पूरा सिंगल लॉन्ग प्रोसेस है, ये पूरा का पूरा एक्सॉन ये सिंगल लॉन्ग प्रोसेस है और ये जो है आपका डेंड्राइट्स के पास जाता है, फिर सिग्नल जो है सेल बॉडी तक पहुंचता है। तो एक इंडिविजुअल नर्व सेल जो होता है, मतलब एक कोई नर्व सेल की बात करें, नर्व कोशिका या न्यूरॉन तंत्रिका कोशिका की, तो वो एक एक मीटर लंबी होती है और शरीर में जो भी सिग्नल आया है, स्टिमुलेशन आया है, उसको जो है बताने का काम करती है। अब ये होती कहाँ कहाँ है, तो इसको देख लीजिए। इनको बताया जाता है हमारे ब्रेन में, हमारे मस्तिष्क में, इसके अलावा हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, मेरु रज्जु होती है उसमें, और नर्व्स में, इन सारी जगहों पर आपको क्या मिलेगा, तो यहां पर आपको तंत्रिका उत्तक मिलेगा। तंत्रिका उत्तक मतलब हमें यहां सारी जगह पे क्या मिलेगा, nervous tissue मिलेगा। तो ये nervous tissue क्या करता है, ये nervous tissues आपकी बॉडी में सिग्नल्स लेकर आता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के तौर पे, जो हमारी बॉडी में ट्रांसफॉर्म होते रहते हैं। इनका फंक्शन क्या है, तो सेंस स्टिमुली, मतलब आपकी जो प्रतिक्रिया हो रही है किसी चीज पे आप प्रतिक्रिया कब कर पाते हैं? जब आप पर कोई ना कोई तरह की क्रिया हुई, मतलब आपको कोई भी रिस्पॉन्स मिला तो रिस्पॉन्ड आप कब करेंगे? जब आपकी बॉडी कोई चीज़ को सेंस कर पाएगी, महसूस कर पाएगी। तो ये सारी चीज़ें करती है। किसी ने आपको छुआ, टच किया, आपने कुछ चीज़ स्मेल करी तो वहाँ पे nervous system चालू हो जाता है, टेस्ट किया, कुछ सुना, कुछ देखा, तो ये सारी चीज़ें आपके ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचाने में कौन मदद करती हैं? तो नर्व्स मदद करती हैं। और इन नर्व्स के अंदर तीन चीज़ें होती हैं जिसको एक्सॉन, डेंड्राइट और साइटोन कहा जाता है। इसके अलावा ये किस फॉर्म में लेकर जाती हैं ये सारी चीज़ें, तो याद रखेंगे ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल होता है जो सेंड करता है इंपल्स को। ये जो है आपको ये नैनो सेकेंड्स में पहुंचा देता है। ऐसा नहीं होगा कि आपने किसी गर्म चीज़ को छुआ है तो वो गर्म चीज़ जो है आपने जब छुई फिर धीरे धीरे सिग्नल आपके ब्रेन तक गया, फिर ब्रेन ने सोचा कि क्या करना चाहिए, ऐसा नहीं होता, एकदम क्विक रिस्पॉन्स होता है। तो बहुत ही माइक्रो सेकेंड्स में ये वर्क करता है। तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में काम आता है। जैसे आपने देखा होगा कई बार जो है इलेक्ट्रिकल शॉक्स दिए जाते हैं, कभी इंसान की जो डेथ हो जाती है तो उसको कई बार उसके हार्ट पर जो है झटके दिए जाते हैं, इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस दिए जाती हैं। उससे क्या होता है कि जो सिग्नल्स रुक गए हैं ब्रेन तक उनको वापस से एक्टिवेट कर दिया जाता है। तो ये नर्व्स का ही उसमें खेल होता है। तो ये एक पूरा का पूरा सिस्टम है जो हमने बात करी। तो एनिमल tissues के अंदर हमारे ये चारों पार्ट्स कवर हो गए हैं। तो एनिमल tissues को अगर देखा जाए तो इसके कितने टाइप देख लिए हमने, चार टाइप्स देख लिए। सबसे पहला एपिथेलियल देखा। एपिथेलियल का मतलब उपकला की बात करी। उपकला का काम क्या था? तो प्रोटेक्शन देना था, कवरिंग देना था, सुरक्षा प्रदान करना था, कई चीज़ों का उत्सर्जन करना, कई चीज़ों का जो है संवहन करना। इसके बाद हमने इसकी मस्कुलर tissues की भी बात की थी, पेशीय ऊतक, ये हमारी बॉडी में लोकोमोशन का काम करता है, मूवमेंट का काम करता है। इसके अलावा कनेक्शन का काम जो है कनेक्टिंग tissues करते थे, कनेक्टिंग मतलब आपका संयोजी। और आज जो हमने देखा वो nervous tissues के बारे में बात करी। nervous tissue मतलब आपका तंत्रिका ऊतक, और ये हमारे अंदर जो भी सिग्नल्स ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं वो बहुत ज़रूरी है। अगर हम किसी चीज़ पर सही समय पर प्रतिक्रिया नहीं करेंगे तो हमें नुकसान होने लगेगा। अगर हम आगे जा रहे हैं, हमको रुकना है और रुक नहीं रहे हैं तो हमें चोट लग सकती है। हम किसी चीज़ को देखकर समझकर हमारा अगर कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन प्रॉपर नहीं होगा तो हम जो है सर्वाइव ढंग से नहीं कर पाएंगे। तो ये भी हमारे लिए बहुत ही उतना इंपॉर्टेंट है जितने सारे tissues हैं। तो होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। किसी भी तरह के कोई डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं, PDF ले सकते हैं, डाउट्स पूछ सकते हैं। तो होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। Thank you very much watching this. Have a great day.